नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News, मैं हूं अंकुर पांडे। रुक करते हैं बड़ी खबर का। राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस की कन्याकुमारी से कश्मीर के लिए जारी भारत जोड़ो यात्रा 4 दिसंबर को मध्य प्रदेश से राजस्थान में प्रवेश करने वाली है। राजस्थान में मुख्यमंत्री Ashok Gehlot और उनके प्रतिद्वंदी और प्रदेश के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के बीच सत्ता संघर्ष काफी समय से जारी है। तो वहीं भारत जोड़ो यात्रा में शामिल जयराम रमेश ने बताया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे और अन्य नेता अब जो भी समाधान पेश करेंगे वह केवल एक सिद्धांत पर आधारित होगा कि संगठन ही सर्वोच्च है, इसलिए जो भी समाधान लागू होगा वह व्यक्ति ए या बी के दृष्टिकोण से नहीं बल्कि संगठन के दृष्टिकोण से लागू किया जाएगा। पार्टी के संचार प्रभारी महासचिव ने कहा, जो कुछ भी लागू किया जाएगा वह संगठन के हित में होगा, यह व्यक्ति ए या व्यक्ति बी का सवाल ही नहीं है। यही कांग्रेस पार्टी है और कांग्रेस को 2023 के विधानसभा चुनाव राजस्थान सहित कुछ राज्यों में और 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए मजबूत और तैयार रहना होगा। भारत के राजदूत तरणजीत सिंह सिंधु ने अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में गूगल और अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक पद्म भूषण से सम्मानित किया है। संधू ने ट्विटर पर कहा है कि सैन फ्रांसिस्को में गूगल और अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई को पद्म भूषण सौंपकर खुशी हुई है। मदुरई से माउंटेन व्यू तक समुद्र की प्रेरणादायक यात्रा भारत अमेरिका के बीच आर्थिक और प्रौद्योगिकी संबंधों को मजबूत और भारतीय प्रतिभा की पुष्टि करती है। अमेरिका में भारतीय दूत से प्रतिष्ठित पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त करने के बाद सुंदर पिचाई ने अपने ब्लॉग में कहा है कि वह पद्म भूषण देने और उनकी मेजबानी करने के लिए भारतीय राजदूत सिंधु को धन्यवाद देना चाहते हैं और इसके लिए वह भारत सरकार और भारत के लोगों के बहुत आभारी हैं और उनके प्रति अपार सम्मान व्यक्त करते हैं। सुंदर पिचाई ने कहा कि भारत उनका एक हिस्सा है, वह जहां भी जाते हैं इसे अपने साथ लेकर जाते हैं। दिल्ली एम्स सर्वर हैकिंग मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। इस मामले के तार दूसरे देश से जुड़े हुए नजर आ रहे हैं। माना जा रहा है कि इसकी साजिश चीन से हुई है। दिल्ली पुलिस ने फिलहाल इन्फेक्टेड सर्वर को सेंट्रल फॉरेंसिक लैब भेजा हुआ है। जल्द इसकी रिपोर्ट आ सकती है। रिपोर्ट आने के बाद हैकिंग के सोर्स का पर्दाफाश होगा। बता दें कि दिल्ली एम्स के अलग अलग कुछ सर्वर हैक किए गए थे, जिनमें से कुछ को रिकवर कर लिया गया है। दिल्ली पुलिस आधिकारिक तौर पर अभी इस मामले में कोई खुलासा नहीं कर रही है। सूत्रों से खबर है कि हांगकांग के जरिए साजिश हो सकती है। भारत के उत्तराखंड में नियंत्रण रेखा एलएसी के करीब भारत अमेरिका का युद्धाभ्यास चल रहा है, जिसे लेकर चीन ने ऐतराज जताया है और अब अमेरिका ने भी इसी पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। अमेरिका ने साफ कहा है कि वह चीन की आपत्तियों के खिलाफ है, भारत के साथ भी खड़ा है। भारत में अमेरिका की राजदूत एलिजाबेथ जोन्स ने पत्रकारों से कहा है कि इस मामले में अमेरिका भारत के साथ खड़ा है। एलिजाबेथ जोन्स ने कहा कि भारत ने जो जवाब दिया वह बिल्कुल सही है। इस युद्धाभ्यास से चीन से कोई मतलब नहीं है। बता दें कि चीन ने भारत और अमेरिका के बीच चल रहे युद्धाभ्यास का विरोध किया है और ड्रैगन का कहना है कि सीमा से 100 किलोमीटर के दायरे के अंदर दो देशों की सेनाओं का युद्धाभ्यास नई दिल्ली और बीजिंग के बीच जो हस्ताक्षरित दो सीमा समझौते की भावना है उसका यह उल्लंघन है। दिल्ली की वायु गुणवत्ता की बात करें तो आज सुबह एक्यूआई तीन होने के साथ बहुत खराब श्रेणी में है। आने वाले दिनों की बात करें तो रविवार को हवाओं के रुख में बदलाव होगा और यह उत्तर पश्चिम दिशा से चल सकती हैं। हवाओं के रुख में बदलाव से प्रदूषण स्तर में सुधार होने की संभावना है। दूसरी ओर सर्दी के आगमन के साथ साथ खराब वायु गुणवत्ता के साथ दिल्ली आज स्मॉग की चपेट में आ गई है। प्रदूषण के चलते लोगों के गले में खराश, आंखों में जलन और सांसों में जकड़न जैसी समस्याओं का लोगों को सामना करना पड़ रहा है। फिलहाल बड़ी खबर में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।